मोदी जी हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, इनका एक अपना ऑरा है जो इनको बाकी वर्ल्ड लीडर से सबसे अलग बनाता है। लीडर्स ना हमेशा कॉन्फिडेंट होते हैं और इनका कॉन्फिडेंस झलकता है इनके वॉचेस में। आप हमेशा मोदी जी के रिस्ट पे एक क्लासिक जेंटलमैन ड्रेस वॉच देखोगे। इनकी वॉच की सिलेक्शन काफ़ी matured and to the point है। वाइट डायल वाली watch, silver stainless steel case with black leather belt. Sometimes ये अपना वॉच अंदर की तरफ भी पहनते हैं, जो एक ओल्ड स्कूल तरीका है वॉच पहनने का। ऐसा करने से वॉचेस प्रोटेक्टेड रहती है और ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन नहीं होता है। मोदी जी के ऊपर एक बायोग्राफी लिखी गई है और उस बायोग्राफी में मेंशन किया है कि मोदी जी का फेवरेट वॉच ब्रांड है Movado, जो एक स्विस वॉच ब्रांड है। Movado की लंबी हिस्ट्री है, 140 साल पुरानी वॉच कंपनी है। Movado वॉच का सिग्नेचर स्टाइल है ये गोल्डन डॉट, जो इनके हर एक वॉच में देखने को मिलेगा। Movado watches india में अमेजोन पे अवेलेबल है तीस हज़ार रुपये से लेकर 1.5 लाख रुपीज़ तक। वैसे मुझे Movado उतना पसंद नहीं है क्योंकि वैल्यू फॉर मनी नहीं है। फॉर एग्जांपल ये देखिए, नब्बे हज़ार का वॉच है, सिर्फ थर्टी मीटर्स का वाटर रेजिस्टेंस है और मूवमेंट क्वार्ट्ज वाली है। नब्बे हज़ार में ऑटोमेटिक मूवमेंट तो बनता था ना। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj, welcome back to Watchgyan Hindi, जहाँ पे सिर्फ वॉचेस की बातें होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अमिताभ बच्चन, विजय दीनानाथ चौहान, जिनको ग्यारह मुल्कों की पुलिस ढूंढ रही है क्योंकि रिश्ते में वो हम सबके बाप लगते हैं। मतलब क्या एक्टर है यार, इनके मूवीज़ का नाम आपको याद हो ना हो, पर इनके बोले हुए डायलॉग्स दिमाग में बैठ गए परमानेंटली। बच्चन साहब लार्जर देन लाइफ ज़िंदगी जीते हैं। ये लोगों को वैसे ही बैठे बैठे करोड़पति बना देते हैं। वैसे बैठे बैठे आप भी मुझे करोड़पति बना सकते हो अगर चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो। नॉर्मली बच्चन साहब के रिस्ट पे ये rectangular shaped brown leather belt and white dial वाली JLC watch देखा जा सकता है। JLC एक स्विस वॉच ब्रांड है। पहली बार रिवर्सिबल फ्लिप वॉचेस को इन्होंने ही डिज़ाइन किया था नाइनटीन थर्टीज़ में। बच्चन साहब कभी-कभी दोनों रिस्ट पे वॉचेस भी पहनते हैं। इस वाले फोटो में आप देख सकते हैं, एक हाथ में है पचास लाख वाली Richard Mille और दूसरे हाथ में है दस लाख वाली JLC watch. Ratan Tata, इनकी लीडरशिप में टाटा कंपनी ने फोर्टी टाइम्स ग्रोथ करी है। बहुत बड़े विजनरी लीडर है। कोई सोच भी नहीं सकता था कि एक लाख रुपए में कार बन सकती है और इन्होंने करके दिखाया नैनो कार बना के। 65% of his shares are in charitable trust. Indian watch community को सबसे बड़ा तोहफा मिला in the name of Titan watches, India की biggest watch making company. Ratan Tata ji बहुत सिंपल इंसान है। इनके रिस्ट पे दो वॉचेस मैंने देखी है। एक तो ये classic minimal white dial watch, छोटा डायल वाला वॉच है, ये ऑलमोस्ट 36-37 mm का केस साइज होगा। मुझे लगता है ये Titan का ही वॉच है। और एक वॉच भी ये पहनते हैं, black dial black silicone belt. मुझे लगता है ये एक फील्ड वॉच है जो पॉसिबली विक्टर इनॉक्स का Swiss Army वाला मॉडल है, जिसका प्राइस है around fifty thousand rupees. Nawazuddin Siddiqui मेरे फेवरेट एक्टर है। इनके हाथों में ढूंढने से भी वॉच नहीं मिलेगी। ये हमारी तरह ही एक गरीब एक्टर है, हम्बल बैकग्राउंड से आते हैं, आम आदमी का रोल करते हैं एंड बेचारा आम आदमी कहाँ से वॉच पहन के घूमेगा, है ना। 90% ऑफ the time Nawaz भाई ने वॉच नहीं पहनी है। इंडिया में ऐसी है, 50% of the people watch नहीं पहनते, उनको अनकंफर्टेबल सा होता है। पर कुछ जगह पे नवाजुद्दीन भाई ने एप्पल वॉच पहनी है, किसी ने गिफ्ट करी होगी इसीलिए पहन लिया होगा। MS Dhoni, एमएसडी इंडिया के बहुत बड़े आइकॉन है। वर्ल्ड कप फाइनल मैच में छक्का लगा के इंडिया को जिताने वाले world cup winning captain mister captain cool M S Dhoni, ये प्लेयर भी बहुत बड़े थे। इनका बैटिंग का स्टाइल डिफरेंट था, इनके कैप्टनसी का स्टाइल डिफरेंट था, तो इनके वॉचेस का स्टाइल भी डिफरेंट ही होना चाहिए और ऐसे ही है। मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। एमएसडी को पसंद है इटालियन लुमिनोर पनाराई वॉच। माही भाई को छोटे मोटे वॉचेस पसंद नहीं आते हैं, इनको हैवी वॉच चाहिए और इसलिए ये प्रीफर करते हैं bold big boy Luminor. Panerai ने धोनी स्पेशल एडिशन वॉचेस भी बनाई है। इन स्पेशल एडिशन वॉचेस का प्राइस 22 लाख रुपए है। इस वॉच के सी थ्रू केस पैक पे एम एस धोनी का एंग्रेव्ड सिग्नेचर और महेंद्र सिंह धोनी 183 रन्स प्रिंटेड है। वैसे माही भाई को एप्पल वॉच के साथ भी देखा गया है। अल्लू अर्जुन, ये एक्टर कभी झुकेगा नहीं। साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के रियल स्टाइल आइकॉन जो बॉलीवुड को सीधा टक्कर दे रहे हैं। इनकी वर्सटाइल एक्टिंग एंड लाजवाब डांसिंग का कोई मुकाबला नहीं है। इनके वॉचेस भी बहुत ही वर्सटाइल है। एक हज़ार दो सौ रुपये वाला Casio A one fifty eight digital vintage watch से लेकर दस लाख रुपए वाला Rolex Daytona watch, Casio G Shock watches भी इनको पसंद है। जब ये सूट पहन के टिप टॉप रहते हैं ना, तो इनको एग्जैक्टली पता है कौन सी वॉच पहननी चाहिए सूट के साथ। ये एक प्रॉपर जेंटलमैन की तरह Cartier सेंटो स्क्वायर वॉच पहनते हैं, जो सूट के ऊपर एक क्लासिक किलर कॉम्बिनेशन माना जाता है। Sachin Tendulkar, little master, god of cricket, master blaster, Virat Kohli जैसे प्लेयर क्रिकेटर बने Sachin Tendulkar को खेलते हुए देखकर। नाइनटीन सेंचुरी से इंटरनेशनल क्रिकेट खेली जा रही है और पूरे दुनिया में सिर्फ एक ही बंदा है जिसने हंड्रेड सेंचुरीज की है और उसका नाम है Sachin Tendulkar. सचिन की पहली वॉच थी Casio एंड इनका फेवरेट वॉच ब्रांड है एपी और मॉडल है Audemars Piguet रॉयल ओक, जिस वॉच को सचिन ने 2011 वाले वर्ल्ड कप ट्रॉफी उठाने के टाइम पे पहना था। This watch is very close to his heart. Audemars Piguet एक लग्जरी स्विस वॉच ब्रांड है। इंडिया में एपी रॉयल ओक के वॉचेस 40 लाख रुपए से शुरू होते हैं। इसका मतलब एपी Rolex से भी ज़्यादा एक्सपेंसिव वॉच है। Lata Mangeshkar, the nightingale of India, queen of melody, officially 5000 गाने गाए हैं और हर गाने में जादू भरी आवाज़। किशोर दा और लता जी, ये दोनों म्यूज़िक के भगवान हैं। तो लता जी को आप याद करेंगे तो एक ट्रेडिशनल साड़ी पहने हुए लेडी दिखाई देगी जो आपको अपनी माँ की याद दिलाएगी। इतना कुछ अचीव किया है इन्होंने, कोई कंट्रोवर्सी नहीं, कोई मीडिया हाइप नहीं और simple down to earth person. इनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। इनकी वॉचेस भी बिल्कुल टिपिकल लेडीज़ वॉचेस ही है, छोटे छोटे डायल वाले, पतले स्लिम बेल्ट वाले। लता जी के वॉचेस या तो गोल्ड प्लेटेड वॉचेस होते थे या वाइट डायल वाले लेदर बेल्ट वॉचेस होते थे। इनका एक वॉच है जो मैं दूर से ही पहचान गया, Rolex डेट जस्ट। इस वॉच का प्राइस 6 लाख रुपए है अराउंड ग्रे मार्केट में। Kalpana Chawla, first Indian woman astronaut to go to space in 1997।
अनफॉर्चुनेटली 2003 में स्पेस मिशन से लौटते समय इनके शटल का क्रैश हो गया और इनकी डेथ हो गई। पर जाते जाते Kalpana Chawla ने एक लेगेसी छोड़ी है और हम सब इंडियंस को बताया है कि लड़कियां किसी से कम नहीं है। इनका वॉच बहुत स्पेशल है जो इन्होंने स्पेस मिशन में पहना हुआ है। ये वॉच इसलिए भी स्पेशल है क्योंकि कभी ना कभी हम सब ने किसी ना किसी के हाथ में ये वॉच को ज़रूर देखा है। जी हाँ दोस्तों, ये वॉच है Casio का जी शॉक और इस वॉच को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसको आप ज़मीन पे यूज़ करो या आसमान में यूज़ करो, ये बस चलता रहेगा। जी शॉक वॉच की प्राइस तीन हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है। तो भाइयों, आप लोग देख रहे हो कि मैं कुछ नया मज़ेदार कंटेंट लेके आ रहा हूँ आपके लिए। मेहनत करनी पड़ती है, रिसर्च करनी पड़ती है, तो थोड़ा सा आप अप्रिशिएट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। कुछ नए टॉपिक के साथ मिलता हूँ अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.